हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल दा फ्यूचर कोचिंग पर मैं विवेक आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक और सेशन जैसा कि आप जानते हैं हमारे चैनल पर आपको किसी भी गौर्मेंट एक्जाम की तैयारी बिल्कुल निसुल कराई जा रही है उसी स्वीज को हम आगे कंटिन्यू करते हुए आज की वीडियो लेके आए हैं अगर आप चैनल पर पहली बार आए है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और साथ में बैल आइकन दबा लेंगे ताकि आपको सभी अपडेट्स और नोटिफिकेशन मिलते रहें साथ ही साथ अगर आपने टेलिग्राम चैनल जोइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे जिस पे आपको सभी गोर्मेंट एक्जाम से रिलेटिड अपडेट्स और आपकी इंपोर्टेंट इस्टेडी मैटेरियल और उसके साथ साथ हैंड रिटिन नोट्स और साथ में जो हमारे सैसन होते हैं उनकी पीडिएफ आपको हमारे इसी टेलिग्राम चैनल पे मिल जाए आप डिस्क्रिप्शन में जाके जोइन कर सकते हैं लिंक पे जाके या फिर आप टेलिग्राम के साथ बोक्स में जाके डारेक्ट जाएंगे आप साथ बोक्स में और वहां आप दा फ्यूचर कोचिंग बिना इस पेस दिये डाल देंगे तो भी आप हमारे चैनल पे पूछी जाती है हर उस एक्जाम के लिए ये वीडियो आपके लिए सूटेबल रहेगा हमारे चैनल पर आपको जीके जीएस कि रीजनिंग मैट्स और हिंदी ये चार सब्जेक्ट जिस भी आपके एक्जाम का हिस्सा होते हैं उसकी तो आप तैयारी पूरी की पूरी हमारे चैनल से इजी ली कर सकते हैं वो भी बिना किसी सुलके और इसके अलावा जो भी आपका एक्जाम होता है उसमें आपके जो सब्जेक्ट आपसे पूछे जाएं उस सब्जेक्ट की तैयारी आप इजी ली कर सकते हैं देखिए हमारा जो मेन मोटीव है वो किसी एक्जाम को टार्गेट करके नहीं है हमारा जो मेन मोटीव है बच्चे को सब्जेक्ट को सिखाना है तो मैं आपके Reasoning और Maths के Lecture लेता हूं तो ये दो Lecture जो है मेरी ही होते हैं Monday to Thursday हम Maths पढ़ते हैं और Friday और Saturday हम Reasoning पढ़ते हैं तो आज है Saturday, कल भी इसकी सेसन आया था हमारा जो हमारा Chapter चल रहा है, वो Coding, Decoding चल रहा है अब इससे पहले हमने इसके तीन पार्ट और डिसकस कर लिया है तो आज जो है हमारा Fourth Part होगा One by One हमने सारे के सारे डिसकस किये हैं और आपको Basic से लेके Advance तक हमारे सैसन से सीख सकते हैं ऐसा नहीं है कि हमने किसी एक्जाम को कि UP Police के लिए टार्गेट किया है या फिर हमने दिल्ली पुलिस के लिए टार्गेट हम केवल सब्जेक्ट पर फोकस कर रहे हैं और अगर मैं Reasoning आपको खरा रहा हूँ तो चाहे आप SST CGL का एक्जाम देना चाहे आप GD का एक्जाम देना चाहे आप UP Police का एक्जाम देना आपको सब जगे आपको जो है Reasoning का जो लेवल मिलेगा वो आपको हमारे हिसाब से ही मिलेगा और आप जो प्रैक्टिस करते हैं वो मैं आपको केवल सजेश्ट करूँगा PYQ आप कोई भी Reasoning अगर आप SST का एक्जाम दे रहे हैं अगर आप SST पैटर्न का एक्जाम दे रहे हैं तो आप SST के प्रिवियस यह लगाईए और अगर आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं तो आप बैंक के प्रिवियस यह लगाईए क्योंकि Reasoning जो है उसमें आपको PYQ आपकी कहीं न कहीं बहुत जादा मदद करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेसन को जैसा कि वैंने बताया कि हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो कोडिंग डिकोडिंग कर रहे हैं और इससे पहले हमारे I think तीन पार्ट आ चुके हैं तो आज यह चोथा पार्ट होगा यह तीसरा पार्ट होगा तो पूरा बेसिक कंसेप्ट देखिए मैं आपको one by one दिखा देता हूँ जैसे हमने पहले जो पार्ट है उसमें हमने लेटर कोडिंग पड़ा था लेटर कोडिंग में हमने इसका पूरा बेसिक कंसेप्ट जाना था उसके बाद हमने questions भी discuss किये थे questions डिसकस करने के बाद हमने फिर second part आया हमारा second part में हमने फिर से letter coding के ही कुछ और questions डिसकस किये थे और उसके बाद हमने number coding सुरू किया number coding कल की class में हमने number coding सुरू किया था और आज हम उसी को continue करते हुए अपने number coding के कुछ questions और उसके नएने pattern को सीखने की कोसिस करेंगे तो कल की class अगर आपने नहीं देखिए तो उसका पूरा का पूरा जो session है वो description box में link पड़ा हुआ है आपके वहाँ जाके आप देख सकते हैं पूरा session आपको मिल जाएगा तो यहां तक हमारा कल के question में हमने कर लिये थे कल के question में हमने एक question क्या था और यह दूसरा question हमारा अलग कल की class थी हमारी इसमें हमने number coding का basic जाना था basic कुछ points होते हैं आपको मैंने देखो बकायता written hand written आपको लिखवा रखे हैं मैंने यह आप चाहो तो इनने screen sort ले सकते हैं या आप सीधा सीधा अपने register में note कर सकते हैं क्योंकि note करने से क्या होगा आपको कुछ चीजें याद हो जाएंगी आप screen sort ले सकते हैं screen sort आप बिलकुल ले सकते हैं इसका तो पांच से छे point है उसके अलावा हमने question भी किया था यह simple question था पहला question था हमारा number coding का और आज हमारा है second question आज हम सुरू करेंगे यहां से जो question number 27 है हालंकि मैंने आपके लिए homework में दिया था लेकिन आपका किसी का भी answer इसमें नहीं आया है तो चलिए बताता हूँ मैं solution क्या है इसका question क्या है सबसे पहले हम question को बढ़ते हैं कि यदि किसी सांकेतिक भासा में a बराबर 2 m बराबर 26 और z बराबर 52 लिखा जाता हो तो उसी भासा में bet को कैसे लिखा जाएगा अब देखिए आपको पता है a को code क्या कर रखा है उसने 2 कर रखा है m को code कितना कर रखा है m को code कर रखा है उसने 26 और z को code कितना कर रखा है z को code कर रखा है उसने 52 अब आपको पता है a की place value कितनी होती है 1 होती है m की place value कितनी होती है 13 होती है और Z की place value कितनी होती 26 आप देख रहे होंगे A का double है 13 का भी double है और 26 का भी क्या है double है तो मुझे बताओ B E T का मुझे बताना है तो अगर मुझे B E T का place value निकालनी हो तो मैं कहोंगा B आता है 2 पे E आता है 5 पे और T आता है 20 पे अब 20 और 25 25 क्योंकि देखो मेरे option कैसे है 44, 54, 64 या निकी जोड़ रहे होंगे वो 20 और 25 25 और 25 और 25 और 27 अब मेरा इनका total कितना आ गया 27 आ गया लेकिन आपको पता है हर number में गुना 2 भी हो रही है तो ये 2 कितना बन जाएगा 4, 5 कितना बन जाएगा 10 और 20 कितना बन जाएगा 40 तो अगर मैं अलग-अलग ना जोड़ के सीधे सब में ही 2 की गुना कर दूँ तो 27 दूनी मेरा answer क्या हो जाएगा answer हो जाएगा मेरा 54 option देखिए 44, 54, 64, 64 और 32 तो मेरा right answer क्या हो जाएगा यहाँ पे मेरा right answer हो जाएगा 54 जो कि option number B है तो right answer क्या है मेरा option number B 54 जो की है सही answer तो उमीद करूँगा आप इस चीज़ को और मैंने आपको बताया है कि जो मैं जो question, coding, decoding के सीखने है वो मुझे answer के coding नहीं सीखने है मुझे pattern ध्यान में रखने है कि मैं किस-किस के pattern आपको किस-किस तरीके के pattern आपको question में apply कर रहा हूँ या किस-किस तरह का pattern आपके question में आ रहा है तो main जो होता है वो आपका ध्यान रखना है कि pattern जो है हमारे question का वो सबसे main चीज होती है तो चलिए बढ़ते है next question पे session पसंद आए तो session को एक like जरूर करेंगे और साथ में दोस्तों के साथ session का जो link है वो एक बार share कर देंगे जितने भी आपके study group है आपका telegram group होंगे और आपका whatsapp status है आपको केवल क्या करना है आपको इस channel का जो class का जो link है वो आपको अपने whatsapp status पे लगा देना है और यकीन मानिए अगर आप दो से तीन महीने हमारे साथ रहके तयारी कर लेते हैं तो आपका maths or reasoning मेरी गारंटी है maths or reasoning में आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी चाहिए आपको इसा भी exam देने चले जाना तो session पसंद आए तो एक बार like जरूर करेंगे और साथ में एक अच्छा सा comment अगर आप करेंगे के हाँ भी session अच्छा लग रहा है आपको और आपको चीज़े समझ आ रही है या आपको कोई improvement की जरुवत है के भी हाँ जी ये चीज़े कमी आ रही है क्लास में आपको ये चीज़े सुधार करनी चीए तो देखिए आपके जो comments है या कोई भी suggestion है वो बिल्कुल welcome है उनका हम उस पे जरूर काम करेंगे और हमको और अच्छे से करने की कोसिस करेंगे आपके लिए चलिए बढ़ते हैं next question पे next question क्या कह रहा है question number second है हमारा आज की class का कि यदि किसी सांकेतिक भासा में e बराबर 5 तता hotel बराबर 12 लिखा जाता हो तो उसी भासा में lamb lamb को कैसे लिखा जाएगा देखिए most important question है अकसर बच्चे इस question में गलती कर देते हैं तो मैं आपको इसको three star mark करने के लिए कहूंगा और most important question की स्रीनी में आप इसको रख सकते हैं question क्या कह रहा है e बराबर है 5 अब e से समझ में आता है क्योंकि e का place value कितना होता है 5 ही होता है तो 5 को उसमें क्या लिख दिया 5 लेकिन hotel के उसमें क्या लिखा है hotel आपको पता है h 8 पे होता है o 15 पे होता है t 20 पे होता है e 5 पे होता है अब यह तो यह कह दो कि लाश्ट वाले नंबर का जो वह है नंबर वो मेरा अंसर आ रहा है और hotel को कितना लिखा है उसमें 12 तो lamb को तो 2 लिखना चाहिए इस हिसाब से तो क्योंकि b में मेरा 2 आता है लाश्ट वाई e 5 है l 12 है तो b 2 आना चाहिए टोटल कितना आ रहा है इसका 60 आ रहा है मुझे किसका बताना है lamb का बताना है एक बार lamb का और चेक कर लेते हैं l 12 a 1 m 13 और b 2 अगर मैं सबको जोड़ू तो यह 12 और 13 13 26 और 2 28 28 है मेरे पास अब 28 कैसे आ रहा है 28 option में है 28 option में है लेकिन आपको पता है क्या हो गया गले में एक second पानी पी ले तो मजरा चलिए सबसे पहले आप try करो देखो इसमें क्या लग रहा है क्या नहीं लग रहा क्योंकि में चीज आपको ही है कि आप अगर अच्छे से एक बार इसे समझ पाते हैं तो आप तो इसका solution जरूर कर लेंगे देखिए मैं आपको बता दूँ आपको पता है एको उसने पांच लिखाए अब एक की place value कितनी है पांच है और मुझे बताओ यहाँ पे मेरे पास number of letter कितने है number of letter एक है तो अगर मैं 5 को एक से भाग करूँ तो मेरा answer क्या आएगा पांच ही आएगा most important question है बच्चे इसमें गुम रहा हो जाते हैं कई बार घूम जाते हैं अब देखो होटल में आपको पता है होटल का total कितना आ रहा है होटल का total कितना है 60 होटल में number of letter कितने है एक दो तीन चार पांच अगर मैं 60 को पांच से डिवाइड कर रहा हूं तो मुझे बारा भी मिल रहा है बिल्कुल ये भी देखो बारा मिल रहा है अब मुझे पता चल गया कि जब मैंने प्लेस वैल्यू के सम को डिवाइड किया number of letter से तो मेरा कोड आ रहा है इका पांच आ गया होटल का बारा आ गया अब मुझे क्या पुछा है नमबर ए मोस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन है क्योंकि अक्सर बच्चे इसमें गलती कर देते हैं आपको यह ध्यान रखना है क्या बार मैंने आपको यह पैटर्न भी बताया था कि या तो सम करके भाग कर रखा होगा किसी कौंस्टेंट नमबर से या भाग कर रखा होगा किसी नमबर ओफ लेटर से या तो गुना कर रखा होगा कौंस्टेंट नमबर से या कौंस्टेंट नमबर ओफ लेटर की गुना कर रख्योगी यह दो पैटर्न मैंने आपको देखो मैं आपको दिखा देता हूँ देखो य कि इसमें सब्द के सभी अक्षरों को जोड़ कर किसी संख्या से गुना कर दिया जाता है यह संख्या एक स्थिर रासी यानि की constant value भी हो सकती है या एक चर भी हो सकती है चर तरक्यूक्त होना चाहिए चर में अक्षरों की संख्या या स्वर या व्यंजनों की संख्या हो सकती है तो देखो गुना करा जाता है या तो अक्षरों की संख्या होगी या स्वर या व्यंजनों की संख्या होगी ये दोनों भी आ सकते हैं तो ये चीजें और इसके अलावा देखो भाग वाला भी मैंने बताया था तो ये चीज़ ही अपलाई होगी जो pattern है वो गिने चुने है नए pattern भोद कम बनते हैं आपके गिने चुने ही pattern आते हैं वो ही repeat होते रहते हैं तो उमेद करूँगा ये चीज़ आप अच्छे से समझ गए होगे और ये question आपका most important question है आपको ध्यान रखना है बढ़ते हैं next question पे next question है हमारा देकि एक बात और बता दूँ ये जो मैं question आपको करा रहा हूँ ये सभी PY क्यों है ये किसी ना किसी exam में आपके ये question पूछे हुए है तो important कहीं ना कहीं जरूर रहेंगे सारे ही question शुरू के एक दो basic question हो को छोड़ते तो जाज़तर जो question होंगे आपके वो important होंगे क्योंकि सारे के सारे में क्या लेका है हूँ आपके लिए PY क्यों लेका है हूँ और PY क्यों से क्या होता है exam का trend पता चलता है चलिए question क्या कहा रहा है kites बराबर दो Monday बराबर दो तो परतम दरश्टा है तो हम यही कहेंगे कि मंडे भी दो है kites भी दो है तो air भी कितना होगा दो ही होगा कि बई सब जगे दो ही दो आ रहा है तो यह भी दो ही होगा लेकिन logic क्या है logic भी तो पता होना चाहिए अब देखो kites का अगर मैं इसमें जोड गटा गुना भाग करूँगा इसे भी मैं आपको कह दू तो important question की सुरेनी में इसे भी पोचाने वाला हूँ क्योंकि यह pattern जो है बहुत कम देखने को मिलता है तो जब देखने को मिलता है तो बच्चे गुम रहा हो जाते हैं घुम जाते हैं अब देखे kites में को दो लिखा है अब kites को दो कैसे लिखेंगे देखो या तो हम इसका जोड गटा गुना भाग करेंगे तो मैं आपका ऐसी जोड गटा गुना भाग करके टाइंग शराब नहीं करना चाहता इसमें pattern क्या है जो इसमें pattern लगा हुआ है वो लगा हुआ है वो विल्स और ऐसे हैं क्या आप मुझे बताओ काईट में कितने वो विल्स हैं एक और एक दो और उसने number वो विल्स को ही याँपे add कर रखा है बस कुछ नहीं कर रखा अब हम इसमें जोड गटा गुना भाग सब लगा देते तो आपको मैंने बता है कि आपको क्या करना है आपको pattern ध्यान रखना है जैसे Monday में कितने वोविल्स हैं आप कह दो है Monday में O है और A है तो यहां भी वोविल्स की संख्या यानि कि स्वर की संख्या कितनी है दो है अब बात आते है Air की तो Air में भी आप देख रहे होगे एक और दो तो दो ही है तो Air का भी अंसर कितना हो जाएगा मेरा दो हो जाएगा उप्सन है तीन एट चार दो यहां तो अगर रूफ स्वर की संख्या उसने कोड के रूप में रख रख थे है ठीक है तो आसान कोश्चन था इसी तड़ी के कोश्चन आते है नया कुछ भी नहीं होता बसके बल पैटर्न नया होता है तो पैटर्न आपको सीखना है मेन आपका जो है पैटर्न सैसन पसंद आ रहा है तो सैसन को एक लाइक कर देंगे और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबा लेंगे चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चन पर नेक्स्ट क्या कहा रहा है यदि किसी संकेतिक भासा में टी ओ टू को 19 लिखा जा रहा है और MY माई को 16 लिखा जाता हो तो उसी भासा में ही को कैसे लिखा जाएगा अब देखो टी ओ टू है और टू को कितना लिखा है 19 MY माई है माई को कितना लिखा है उन्होंने 16 हम से क्या पूछा है ही का पूछा है के ही बराबर क्या होगा अब देखो टी कितने पर आता है वीस पे ओ कितने पर आता है पंदरे पर तो बीस और पंदरे पैंथिस होते हैं 35 तो आ नहीं रहा क्योंकि मेरा तो जो कोड है वो 19 है इसका अपोजिट करके देख लिए अग़ा यह साथ है और 15 यह 12 है तो आपको कही ना कहीं 12 प्लेश साथ करके 19 जरूर मिल रहा है इसमें चेक करेंगे M कितने पे आता है 13 पे तो 13 का अपोजिट कितना 14 Y कितने पे आता है 25 पे तो 25 का अपोजिट कितना 2 तो कहीं न कहीं 14 और 2 16 भी मिल रहा है तो कहीं न कहीं मेरा जो पैटर्न क्या है अपोजिट का सम क्योंकि अपोजिट अमबर किया है 14 और 2 और 14 और 2 कितना होता है 16 तो अपोजिट का समी तो आ रहा है तो चलिए अपलाई करते हैं 8 है 8 का अपोजिट कितना आएगा 19 5 है 5 का अपोजिट कितना आएगा 22 और 19 और 22 अगर मैं करूंगा तो 20 प्लस 21 20 दूनी 40 और 41 तो मेरा जो ओप्सन होना चाहिए वो 41 होना चाहिए 41, 42, 49 तो पहला ही ओप्सन क्या रखा है मेरे सामने पहला ही ओप्सन रखा है मेरा 41 तो मेरा राइट आंसर भी क्या हो जाएगा 41 ही हो जाएगा तो उमीद करूँगा सैसन पसंद आ रहा होगा और आप इसे enjoy जरूर कर रहे होंगे एक बार comment कर देंगे अच्छा सा कि हाँ जी आपको बिल्कुल चीजें समझ में आ रही है क्योंकि हमें भी देखो तब ही पता चलता है आपको जरूर उसका answer दिया जाएगा देखिए comment box आपके लिए इसलिए होता है कि आपकी कोई query है आपका कोई doubt है तो आप उस doubt को comment box में लिख दो क्योंकि देखिए online teaching में क्या होता है face to face तो मिलते नहीं online teaching का केवल एक यही drawback है कि teacher और student face to face नहीं मिलते लेकिन उसके लिए क्या बनाए आपका comment box बनाए आप comment box में comment कीजिए और जब आप comment करोगे तो हम उसका reply आपको जरूर देंगे तो यही चीज face to face होती है तो online teaching है कही ना कहीं कुछ ना कुछ तो फाइदा और नुकसान होंगे तो कुछ फाइदा है कि घर पे बैठके education मिल रही है तो कुछ इसके नुकसान भी है कि अभी teacher से interact नहीं हो पा रहा interact भी हो गब हो जल्द हमारी live classes start होंगी आपके लिए live classes होंगी हमारी फिर हम और अच्छे से session को start करेंगे फिर हम interaction भी करेंगे क्योंकि live class में हम easily interaction कर सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं next question पे next question है हमारा question number 31 आज की class का हमारा ये six question है question कह रहा है यदि किसी सांकेतिक भासा में zip को 198 तथा zap को 246 लिखा जाता हो तो उसी भासा में map को कैसे लिखेंगे most important question है three star दे दो important लिख दो ssc में ये cgl में आया था हलंकि आया तो ये बहुत पहले था लेकिन ये ssc cgl prelims का question है मुझे अच्छे से याद आ रहा है और i think 2021 या 22 का question है ज्यादा पुराना भी नहीं है 2021 बाइस का ये question है तो देखो question क्या कह रहा है यदि किसी सांकेतिक भासा में zip zip को क्या लिखा है उसने 198 उसके बाद zap तो zap को क्या लिखा है उसने 246 हमसे क्या पूछा है हमसे पूछा है m a p अब देखो z कितने पे आता है 26 पे आता है नंबर तो डालनी डालने है ये 9 पे आता है ये 16 पे आता है क्या 51 को 198 बना सकते हैं देखो 51 को 198 बनाने के लिए किसी नंबर से गुना करना पड़ेगा अब देखो अक्षा रोकेशन क्या कितनी है तीन तो 50 तीया देड़ सो एक तीन यह तो 153 होगा पहले बात तो 51 से साइद यह बने गई नहीं क्योंकि कटे गई नहीं किसी नंबर से गुना तो करने पड़ेगी लेकिन जब मैं इनका टोटल सम कर रहा हूं उसमें किसी भी नंबर की गुना करके यह 1098 मुझे नहीं मिल रहा अब मैं एक बार अपोजिट और देख लेता हूं जैड का पोजिट कितना एक 25 और 27 नो का पोजिट कितना होगा यह हो जाएगा आपका 18 और 16 का पोजिट कितना होगा 11 18 और 19 और 20 और 10 अब 30 को मुझे बनाना 198 बन जायगा बिल्कुल बन सकता है कि गुना 6 कर दों पिलस 18 कर दों कर सकते हैं देखो यह करके देख रहाऊ हूं मैं अभी यह कोई solution नहीं है कि 30 की गुणा मैंने 6 करी 180 ऐसे तो हम इसमें भी कर सकते हैं क्या कर सकते हैं कि 51 की गुणा कर दें 3 में या 51 की गुणा किस में कर दें 4 में कर दें कितना हो जाएगा 50 चोग 200 एक चोग 4 204 और माइनस कर देंगे हम 6 ये भी कर सकते हैं यह भी बिल्कुल कर सकते हैं देखो हम जैसे हमने इसमें गुना चार माइनस चार कर सकते हैं ठीक है लेकिन हमारा इसमें भी अपलाई होना चाहिए कि जैए 26 और 27 27 और 10 37 37 और 43 अब देखो पहले मैंने क्या करा है 43 गुना 4 माइनस 6 करना है अब 4 तिया बारे का 2 चार चुक 16 और 17 172 ही आया अब 172 में से 6 घटाएंगे तो पहले तो 246 आजी नहीं रहा तो कहीं न कहीं ये पैटर्न तो मेरा काम का नहीं है ये चेक करते हैं एक बार अब जैड का पोजिट कितना 1 एक अपोजिट कितना 26 और पी का अपोजिट कितना जा रहे हैं तो ये हो जाएगा आपका 26 और 27 और 28 और 28 अब 38 में गुना किस की करना है चेकी प्लस कितना करना है 18 अब गुना करते हैं चेटे 48 का 8 हासिल को 4 चेटी 18 और 28 और 28 देखो पास में तो कहुंच रहे हैं प्लस 18 भी करना है तो 8 और 8 16 दो और 1 3 और 1 4 और 2 का 2 ही दो तो बिल्कुल देखो मुझे 246 भी मिल गया तो यह मेरा पैटर्न है कि वह सम पहले तो इनका अपोजिट का सम और फिर कॉंच्टेंट नंबर से गुना और कॉंच्टेंट नंबर प्लस अब इस पर अप्लाई करके देखते हैं कि क्या मैप हमारा अंसर निकाल पाएगा कि मैप में अगर हम इस पैटर्न को लगाते हैं कि हमें तो देखो अभी दो में तो लग गया तो यह तो कंफर्म है पैटर्न तो यही रहेगा बस हम मैप में अप्लाई करते हैं ं 3 पर आता है यह 1 पर आता है यह 16 पर आता है 13 का पूजिट कितना 141 का पूजिट 26 16 का पूजिट कितना 11 यह कितना हो जाएगा आपका 26 13 14 10 50 हो रहे है इक 51 51 मkommen मैं गुना कर दूंगा किस RYAN किसकी गुना कर रहे हैं constant number है 6 यहाँ भी 6 की गुना होई थी और देखो यहाँ भी 6 की गुना हो रही है और plus कितना कर रहे है अठारे तो 51 गुना 6 plus 18 तो 6 एकम 6 6 पंजे 30 प्लस 18 करेंगे तो यह हो जाएगा 8 6 14 का 4 1 और 1 2 और 3 का 3 तो यह जो मेरा answer बनेगा तो 324 बनेगा option में है पहला यह option मेरा क्या रखा है 324 रखा है देखो CGL में आया था को तो साधारन question तो नहीं होगा आप कहोगे जी इसे तो solve करने में बहुत time लग रहा है तो बिल्कुल देखो लगेगा CGL में पूछा गया question है और दोबारा भी आ सकता है क्योंकि अब देखो CGL में में भी आपका यह question reasoning जो है वो आने लगी है तो कही ना कहीं आपको इस type के question उपे थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा में में repeated question आ जाते हैं कई बार जो 3 question 3 के question है CGL के वो में में repeat हो सकते हैं तो यह question बहुत अच्छा question था तो उमीद करूँगा आपको यह चीज समझ आई होगी और समझ आई है तो एक like जरूर कर देंगे आप हमें आप से केवल और केवल likes की ही जरूरत होती है चलिए next question पे चलते है question number 32 question क्या कहा रहा है ड्राइवर को लिखा है 12 उसके बाद pedestrian को p e d e s t r a i n pedestrian को लिखा है उसने 20 और हम से पूछा है accident का accident अब देको driver में को code कितना कर रख़ा है उसने 12 कर रख़ा है अगर मैं देखूं तो driver में number of letter कितने है एक दो तीन चार पांच छे चे को बारा बना दिया pedestrian में number of letter कितने है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस 10 को कितना बनाया 20 बनाया देको बन रहा है तो एक बार हम चेक कर लेते है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नमबर of letter कितने है आठ आठ आपको पता है सभी number of letter में दो की गुना करके answer निकल रहा है क्या 16 मेरे option का हिस्सा है आप देखेंगे 3,8 3,16,8 और 10 तो मेरा 16 answer आ रहा है उमीद करूँगा ये pattern इसमें आप हम क्या करेंगे हम पहले इसमें number डालेंगे plus minus करना शुरू कर देखो वो करना भी पड़ेगा हमें लेकिन हमें ध्यान रखना है हमेशा जब भी आप question करो मैंने आपको पिछले type में पिछले पार्ट में भी बताया होगा हमेशा easy, moderate और tough की तरफ जाओ पहले आप आसान चीज़ों को देखो क्या पता हो सकता है आसान चीज़ें हो जाएं तो कई बार ऐसा होता है कि आसान चीज़ें जो होती है उससे question solo हो जाता है हमारा लेकिन हम क्या करते हैं हम tough में लग जाते हैं और आसान की तरफ फिर हम देख भी नहीं पते हैं लेकिन अगर हम पहली बार में ही किसी question में tough pattern लगाएंगे तो हमारा एक mindset हो जाएगा कि इसमें moderate और easy तो लगी नहीं रहोगा लेकिन जब कि वो question कैसा होता है वो easy वाला होता है तो हमेशा जब भी आप pattern की तरफ चलो तो easy, moderate और tough की तरफ चलो पहले आसान चीज़ों को डूंडो के मैं 12 किस आसान तरीके से बना सकता हूं तो इससे आसान क्या हो सकता है कि मेरे पास 3 और 3 6 है और 6 का double हो गया 12 यहाँ देख लो एक बार यह 10 थे तो 10 का double हो गया 20 अब एक बार चेक कर लो accident में 8 letter है तो 8 का double कितना हो जाएगा 16, option में match भी हो रहा है तो सही कहीं ना कहीं आपका यह answer सहीं बनाया जाएगा चलिए next question पे चलते हैं यह इसका देखो number coding का second type आगया अब तक तो क्या था हमें plus minus होके मिल रहते हैं अब हमें अलग-अलग number दिये हुए हैं कहरा है किसी निश्चित भासा में deal को 4-5 एक बारे लिखा जाता हो हलंकि यह उस वाले type से easy होती है जो plus minus वाला होता है उससे कहीं न की easy होता है क्योंकि यहां में सीथे-सीथे अलग-अलग number दिये होता है जैसे आपको पता है deal को उसने क्या लिखा है sorry n नहीं है l है वो एक मिनट क्या है हमारा number deal वो deal को क्या लिखा है उसने 4-5-1-12 आप अगर देखेंगे तो d पे कितना है 4, e कितने पे आता है 5, 1, a पे आता है और l कितने पे आता है 12 तो कहीं न कहीं मेरी जो place value है वो ही लिखी हुई है 4, 5, 1 और 12 तो बस lady का बताना है हमें तो lady का हम आसानी से बता देंगे l कितने पे आएगा 12 12 से सुरू हो रहा होगा यहां भी 12, 12, 12 तो यह तो answer नहीं है चलिए a एक पे आ रहा होगा तो दूसरा number 1 आएगा तो या तो यह होगा या यह होगा यह भी खतम होगा क्योंकि 4 आ रहा है यहां पे d कितने पे आता है 4 पे y कितने पे आता है 25 पे तो बारा एक चार पच्चीस मेरा जो आंसर बनेगा वो बनेगा बारा एक चार पच्चीस तो देखो यह रहा option number B क्या है मेरा right answer हो जाएगा बारा एक चार पच्चीस तो यहाँ पे केवल क्या था place value को हमें put करना था और place value as it is हमारी इसमें भी कई बार opposite प्लस माइनस वाली चीज़ें चल जाती है हो सकता है सामने आगे कोई question आए उसमें हम देखेंगे चलिए बढ़ते है next question पर next question क्या कह रहा है किसी निश्चित भासा में एक ने अब देखेंगे सब्द क्या है हमारा सब्द है हमारा एकने a c n e एकने को क्या लिखा है तीन साथ उन्टिस ग्यार है अब 29 तो कोई नंबर नहीं होता यानि कि कुछ ना कुछ तो multiply कुछ हो रहा है तो वह देखेंगे अभी क्या हो रहा है फिर हमें किसका बताना है बोईल का बताना है अब देखा एक कितने पर आता है एक पर c कितने पर आता है तीन पर n कितने पर आता है चोहदे पर यह कितने पर आता है पांच पर अब मैंने देखा था कि 14 को 29 बना रखा है 14 को 29 बनाया हुआ है कैसे बनाया है क्योंकि 29 डारेक्ट तो कोई नमबर है नहीं मेरा तो 14 को 29 बनाया है गुना 2 प्लस 1 से 5 को 11 बनाया है कैसे गुना 2 प्लस 1 से C को 7 बनाया है कैसे गुना 2 प्लस 1 से A को 3 बनाया है कैसे गुना 2 प्लस 1 से पांच आएगा दो दुनी 4 फ्लस 1 करेंगे 5 तो यानि कि मेरा जो आंसर दूनी 30 और 21 है option में बिल्कुल है आई 9 पे आता है 9 दूनी 18 और 11 19 है बिल्कुल है L 12 पे आता है 12 दूनी 24 और 21 25 तो मैंने पहली कहा था क्योंगे 5 से मेरा एक ही option शुरू हो रहा था तो वो ही मेरा क्या हो जाएगा answer भी वो ही हो जाएगा तो आप देख सकते है option 5 31 19 25 तो मेरा right answer है option number a और उमीद करूँगा यह चीज आप अच्छे से समझ रहे होंगे ऐसा नहीं है कि आपको जब number of letter के सीधे सीधे place value देगा तो वो आपको सीधा सीधे रख देगा वहाँ भी आपको कुछ न कुछ plus minus की condition apply करके देगई देगा तो चलिए बढ़ते है next question पर next question क्या कह रहा है question number 35 है किसी निश्चित भासा में machine को 19, 7, 9, 14, 15, 20 गया है चलिए लिख ले पहले machine को क्या लिखा है उसने machine को लिखा है 19, 7, 9, 14, 15, 20, 11 पूछा किस का है हम से danger का पूछा है तो यहां पर लिख लिख लिखते हैं डेंजर बी ए ए एन जी ए और आपको पता है कि machine में भी देखो 2, 2, 4, 2, 6 और एक साथ सब्द हैं इसमें कितने एच्छ है लेकिन हमें सब्दों से मतलब नहीं है लेटरों से हमें तो number देखना code अब M आपको पता है 13 पे आता है 13 को कितना लिख रखा है उसने 19 देखो यहां भी आपके जो letter coding वाले forward pattern, cross pattern, reverse pattern थे वह यहां भी लग जाते हैं लेकिन अभी जो चल रहा है हमारा simple forward pattern नहीं चल रहा है क्योंकि देखो M 13 पे था 19 आ गया एक पर होता है यहां मुझे साथ दे रखा है तो मुझे एक बात पता चल रही कि 13 में 6 जोडने पर 19 आता है एक में 6 जोडने पर साथ आता है अब मुझे देखना है 3C पे आता है 3 में 6 जोडने नो भी आ रहा है प्लस 6 हो रहा है H 8 पे आता है 8 और 6 14 यह भी ठीक है I 9 पे आता है 9 और 6 15 होना चाहिए बिलकुल है मेरे पास 15 भी N 14 पे आता है तो 14 और 6 20 होना चाहिए बिलकुल है E 5 पे आता है और 5 और 6 11 होना चाहिए मतलब मेरे नंबर में क्या हो रहा है पैटर्न क्या चल रहा है Place value PV प्लस 6 यह चल रहा है तो D कितने पे आता है 4 पे 1 14 7 5 18 तो 4 में मैं 6 जोड़ूंगा 10 आएगा तो 10 से सुरू हो रहा होगा तो option A मेरे 10 से सुरू हो रहा है C option सुरू हो रहा है यह तो खतम होगे A 1 पे आता है एक में 6 जोड़ूंगा तो 7 आना चाहिए दूसरे नंबर पे तो देखो 10 7 दोनों में आ रहा है चलिए N 14 पे 14 और 6 20 हो जाना चाहिए तो तीसरा जो नंबर आएगा वो 20 आना चाहिए चलिए 20 है तीसरे में भी G 7 है तो 7 और 6 13 होना चाहिए E 5 है तो 5 और 6 11 होना चाहिए और R 18 है तो 18 और 6 24 होना चाहिए अब अलग अलग न देखके बार बार मैच हो रहा था तो हमने सारी निकाल दिये 10, 7, 20, 13, 11, 24 10, 7, 20 यह तो 16 आ रहा है तो खतम 10, 7, 20, 13, 11, 24 बिल्कुल यह मेरा आनसर मैच कर रहा है तो option number C क्या हो जाएगा यहां क्या हो रहा है place value plus 6 अच्छा हाँ वो तो हमने इसी में तो पढ़ा था यह रहा कि place value plus 6 हम करेंगे तो आनसर हमारा आ जाएगा next question पे चलते हैं next question है question number 36 36 क्या है किसी निश्चित भासा में work को 4, 12, 9, 16 लिखा जाता है तो उसी संकितिक भासा में done को क्या लिखेंगे अब देखो हमें क्या लिखा रखा है उसने work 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 को क्या लिखा है उसने 4, 12, 9, 16 ठीक है हम से क्या पूचा है done का पूचा है तो done को हम यह लिख लेते हैं चलिए सबसे पहले w कितने पर आता है 23 पर o कितने पर आता है 15 पर r कितने पर आता है 18 पर और के कितने पर आता है 11 पर अब देखो 23 को 4 बनाना है कैसे बनाए मैं opposite भी तो लिख सकता हूँ 15 को 12 बनाना है देखो 23 को माइनस करके नहीं बना सकते 12 को तो माइनस 3 कर लें लेकिन 15 को कैसे करें यह 23 को 4 कैसे बनाए 18 को 9 कैसे बनाए 11 को 16 कैसे बनाए यहां क्या हो रहा है कि letter का letter की opposite place value है ठीक है ये pattern चीजे ये चीजे आपको याद रखनी है कि मेरा pattern क्या चल रहा है अब done 4 है तो मेरे ख्याल से पहला option 23 होना चाहिए 23 तेरे 12 तेरे वाले तो खतम हो गए O 15 है तो दूसरे नमबर पे मेरा 12 आना चाहिए N 14 है तो यहाँ पे 13 आना चाहिए E 5 है तो यहाँ 22 आना चाहिए तो 23, 12, 13, 22 Option में है 23, 13, 12, 22 जबकि 23, 12, 13, 22 होना चाहिए तो यह तो खतम हो गया 23, 12, 13, 22 तो मेरा right answer क्या हो जाएगा Option नमबर D जो की है बिल्कुल मेरे pattern से match करता हुआ तो उमीद करूँगा session पसंदार होगा session को एक बार जोड़दार तरीके से share कर देंगे और साथ में दोस्तों को बता देंगे कि आपके the future coaching पे बिल्कुल निसुलक आपकी classes चल रही है और basic से लेके advance तक की सारे question हम नहीं होगा चाहे आप ALP की तैयारी कर रहे हैं चाहे आप railway की तैयारी कर रहे है चाहे आप UP police की तैयारी कर रहे हो चाहे आप SST की तैयारी कर रहे हो हमारे channel के साथ आपको हर चीज हर सुईधा बिल्कुल free of post मिल रही है और telegram channel से जुड़ जाएंगे तो आप महां से अच्छे-च्छी PDF study material ये चीज भी निसुल प्राप्त कर लेंगे बढ़ते हैं अपने next question के और next question क्या है हमारा किसी निश्चित भासा में वर्क को 5692 वर्क को लिखा है 5692 लिखा जाता हो तो उसी सांकितिक भासा में लव को कैसे लिखा जाएगा तो हमें क्या बताना है देखो अब तक लव की आपने definition ये लव का जो code पढ़ा होगा 143 बोलते हैं न I love you 143 तो ये भी क्या है देखो ये coding decoding सिया है आप डारेक्ट ना बोलके 143 बोल देते हैं तो यहां से भी यहां भी coding decoding चल रही है आज का love में प्यार में भी reasoning लगा देते हैं बच्चे लेकिन हमें क्या बताना है हमें केवल love का बताना है चलिए love का बताएंगे अब देखो work को लिखा है उसने 5, 6, 9, 2 पहले हम work का नंबर डाल देते है डगलू कितने पे आता है 23 पे ओ कितने पे आता है 15 पे आर कितने पे आता है 18 पे के कितने पे आता है 11 पे opposite क्या क्या होंगे 4, 12, 9 और 16 तो देखो opposite से तो कहीं मिलने रहा चार है 5 हो गया 12 है तो 6 हो गया 9 है तो 9 ही हो गया 16 है तो 2 हो गया लेकिन अगर मैं देखो तो यहां 5 है आप देखो इन दोनों का sum 23 को अगर मैं sum कर दूं तो 2 प्लस 3 होगा 15 को अगर मैं sum करूं तो 1 प्लस 5 होगा 18 को क्या होगा 1 प्लस 8 होगा और 1 प्लस 1 होगा अब देख भी रहाँगे कि 2 और 3 पांच मेरे पास है 5 और 1 6 भी मेरे पास है 8 और 1 9 भी मेरे पास है और 1 और 2 भी मेरे पास है मतलब है क्या आपका सीधा सीधा Place Value का भी आपको unit digit बना रखा है मुदला आपके जैसे माल लो आर मेरा 18 पर आता है तो 18 की प्लेस वैल्यू क्या है 18 लेगिन 18 को भी उसने क्या करा सम कर लिया प्लेस वैल्यू का भी यूनिट डीजिट में इक आई के अंक में नंबर बन रहा है जैसे 23 का 2 और 3 पांच 5 और 1 च्छे अब L कितना आता है 12 तो 12 का कही न की क्या बनेगा 3 क्योंकि 2 और 1 तीन 3 तीन 2 तीन 1 तो 3 यहां पे है यहां पे है तो 2 वाला खतम एक वाला खतम O 15 पे आएगा तो 15 का कितना बना ता 6 तो दूसरा लंबर जो होगा वो मेरा 6 होगा तो 3-6 यहां कितना है 3-5 तो यह भी खतम होगया आंसर तो E बनेगा आप आगे चेक कर लो 22 है 22 का कितना बनेगा 4 बनेगा क्या 4 है बिल्कुल है और E 5 है तो यह तो खुदी काई के अंक में है तो यह 5 ही रह जाएगा तो इकाई के अंक वाले नंबर को चेंज नहीं करना है आपको केवल उनको चेंज करना है जो एक से ज्यादा नंबर ले रहे है तो ओप्शन नंबर A मेरा क्या हो जाएगा ओप्शन नंबर A हो जाएगा मेरा इस कोश्चन का राइट आंसर बढ़ते हैं next question पर next question क्या कह रहा है next question है आपका किसी निश्चित वासा में kdjq kdjq कितना लिखा जा रहा है 8 1 4 2 क्या बताना है prmt बताना है prmt t अब देखो यहां से k कितना आता है 11 d कितना आता है 4 j कितना आता है 10 और q कितना आता है 17 कुछ हैसा जो बन रहा हो बिलकुल देखो अभी हमने पढ़ाता अभी तक हम देखो क्या कर रहे थे हम सीधा सीधा सामने नंबरों को लिख देते थे लेकिन आप थोड़ा सामें इसमें advance चलना पड़ेगा advance in the sense जैसे आपको मज़े पता है कि क्या बोला है k d j q नमबर कितना कितना है आट एक चार और दो इसी तरी के से बनेगा अब k का नमबर कितना है 11 d का 4 है j का 10 है और q का 17 है अभी हमने पिछले question में देखा था कि अगर मैं place value का sum कर रहा हूँ तो भी मुझे अपना code मिल रहा है जैसे अगर मैं इसका sum करूँगा तो कितना मिलेगा मुझे 2 मिलेगा ये तो खुदी काई के अंक में है तो 4 ही रहेगा इसका sum करूँगा तो कितना मिलेगा मुझे 1 मिलेगा और इसका sum करूँगा तो मुझे कितना मिलेगा आठ मिलेगा अब मुझे ये नंबर दिख रहे है कि दो भी है चार भी है एक भी है और आठ भी है दो चार एक आठ लेकिन कैसे है reverse में है कि reverse में place value का sum हो रहा है तो P कहाँ पहुँच जाएगा T के पास R कहां पहुँच जाएगा M के पास M कहाँ पहुच जाएगा R के पास और T कहाँ पहुच जाएगा P के पास अब P की place value कितनी होती है 16, 16 क्या बनेगा 7 अब देखो last में 7 किस में है sum में है तो यानि की pattern तो यही है, t की place value 20 है, 20 का sum कितना बनेगा, 2, तो यानि की starting 2 से हो रही होगी, देखो, 3, 2, 4, 4, तो starting 2 से कहा हो रही है, b वाले option में, r का ठार है तो 8 और एक 9 बन जाएगा, m का 13 है तो 3 और एक 4 बन जाएगा, तो मेरा जो number बनेगा, वो बनेगा, 2, 4, 9, 7, यह मेरा pattern बनेगा, अब यही देखो, option में है, आप काओगे, बिल्कुल यही pattern हमें, option number B में दिख रहा है, तो मेरा answer भी क्या हो जाएगा फिर, option number B हो जाएगा, मेरा इस question का, right answer, बढ़े है next question की और, और next question क्या कह रहा है हमारा, next question है, किसी निश्चित भासा में request को, S2R52TU, चलिए यह तो मतलब उसने number coding और letter coding दोनों mix कर दिये, तो acid को बताना है, सबसे पहले हमें request का दे रखा है, request का क्या दिया हुआ है, अब request का क्या दिया है, उसने, request का दिया है, हमें उसने, code क्या दिया हुआ है, S2R5, ठीक है, यह 5 है, 2T और आपका U, आप देख रहे होंगे कि जहां मेरे पहला number R का है, तो R को उसने S लिखा है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, यह रहा, E को उसने क्या लिख दिया, E को उसने लिख दिया, 2, Q को फिर उसने क्या लिख दिया, R, U को क्या लिख दिया, उसने, पांच E को क्या लिख दिया उसने दो जहां E आ रहा है वहां दो आ रहा है S को कितना लिखा है देखो उसने T T को क्या लिख दिया उसने U अब आप देख रहे होगे कि जहां मेरे वियंजन है यानि कि कॉंसोनेंट की बात हो रही है वहां तो प्लस वन हो रहा है और जहां मेरे स्वर है वहां मुझे संख्या दिख रही है दिख रही है कि नहीं अब संख्या कैसे आई है आपको पता है जहां E है वहां हर बार दो आ रहा है अब E का दो कैसे आएगा आपको पता है मेरे पास पांच स्वर होते हैं A, E, I, O, U ये पहले नमबर पर आता है, ये दूसरे पर आता है, ये तीसरे पर आता है, ये चोते पर आता है, ये पांच पर आता है क्या ऐसा ही कुछ हो रहा है? आप कोगे कि जहां E है, वहां दो आ रहा है तो मुझे पता है A, C, I, D बताना है अब A आपको पता है पहला ही वोगिल है तो A एक पर याएगा क्या एक से सुरू हो रहा है वो तो रहा है एक, एक, बी से सुरू हो रहा है यह भी एक क्याने कि C तो मेरा अंसर नहीं है C में D बन जाएगा क्योंकि प्लस वन होगा A, E कितने पर आ रहा है एक, दो, तीन और D का क्या बनेगा E बन जाएगा क्योंकि प्लस वन हो जाएगा तो यहाँ अंसर बनेगा 1, D, 3, E क्या option ऐसा है देखो यह रहा अच्छा question था उमीद करूंगा एक इस्टार या दो इस्टार तो हम इस question को दे सकते है ठीक है मैं आपको जो important question होते है वो especially mark कराता रहता हूँ तो क्योंकि आप उन पर थोड़ा सा विसरीज ध्यान देंगे चलिए next question पर चलते है Question number 40 क्या कह रहा है हमारा किसी निश्चित भासा में manager को 34 लिखा जाता हो director को 35 और assistant को 36 लिखा जाता हो तो उसी सांकितिंग भासा में staff को क्या लिखा जाएगा चलिए शुरू करें देखते हैं question क्या गह रहा है सबसे पहले हमें दिया हुआ है उसने manager तो manager का code कितना है 34 तो पहले बना लेते हैं M-A-N-A-G-E-R और manager को कितना लिखा है उसने 34 उसके बाद director को कितना लिखा है उसने D-I-R-E-C-T-O-R director को कितना लिखा है 35 उसके बाद एक और दे रखा है assistant कि assistant को कितना लिखा है assistant को लिखा है उसने 36 और मुझसे किसका पूछा है इस टास का पूछा है तक यह बहुत आसान कोश्टन है कैसे आसान है कि इसने आप कितना भी इसमें पैटर्न लगा लेना आसान क्या मैं तो इसे टफ भी कह सकता हूं क्योंकि हमारा दिमाग वहां तक जाए गई नहीं जहां तक यह कोश्टन ले जाने की कोशिस कर रहा है इस कोश्टन में मैं आपको पैटर्न सीधा सीधा बता देता हूं क्योंकि आप कहीं ना कि इस सवाल में फसेंगे जरूर इस सवाल में देखो आपको जो पैटर्न बना हुआ है वो स्वर और व्यंजन की संख्या के आधार पर बना हुआ है कैसे आ यह मेरा स्वार है और यह मेरा इधर व्यंजन है आप देख भी रहोगे तीन स्वार हैं और यह मेरे चार वियंजन है तो तीन स्वारों की संख्या और चार वियंजनों की संख्या इसमें अपलाई करो पहले स्वार है ना तो पहले स्वारों की संख्या गिनते हैं पहले हम एक दो तीन तीन स्वर हैं तो देखो तीन आ रहा है वियंजन कितने हैं एक दो तीन चार पांच तो वियंजन भी कितने हैं पांच तो बन गया पैटर्ण इसमें स्वर कितने हैं एक दो तीन ये आ रहा है वियंजन कितने हैं एक दो तीन, चार, पांच, छे, छे विंजन भी आ रहे है, इस टाफ में सुवर कितने हैं, आप कहोगे इस टाफ में तो एक ही सुवर है, ए, तो बचे हुए विंजन है, तो दो और दो चार, तो मेरा आंसर भी कितना बन जाएगा, चोहदे, चोहदे, तिरालिस, तेईस, तैइस, त समझ गए होगे और इस question को आप easily tackle कर जाओगे, क्योंकि main क्या होता है आपका, जो question आपके सामने आएगा, उसे आपको किस तरीके से approach करना है, मेरा जो main मुद्दा है, वो यही सिखाने का है, आपको यह चीज आ जा जाए अच्छे से, कि कौन सा question मुझे किस तरीके से tackle करना है, किस तरीके से मैं इसमें pattern लगाऊं कि मेरा जो answer है, वो जल दिया जाए, अब कुछ question होते है, जो advance level के होते है, जिन में जो आपका question है, वो अलग तरीके सी होता है, जैसी यह question है, इसमें हम कितना भी plus minus कर लेते हैं, यह answer नहीं आता, आता तो एक का जाता, दो का जाता, तीसरे फेगल अतो हो जाता, तो हम time waste नहीं करके, सीधा हमने इसका जो pattern है, वो जाना, कि वहीं क्या pattern हमारा question demand कर रहा है, तो इसी तरीके से और भी question हम करेंगे, एक question मैं आपको homework के लिए दे रहा हूं, एक question मैं आपको daily homework के लिए देता हूं, question number जो आपका 41 है, और ये question मैं आपको homework के लिए दे रहा हूं, इसका जो answer है, आपको comment box में करना है, और comment box में answer करना है, तो comment box में answer करना ही है, ये दियान रखना है, आप अपना answer देंगे, सही और गलत का पता हम कल बताएंगे, और जिसका भी answer सही होगा, उसका नाम हम कल अपनी वीडियो में जरूर लेंगे, ठीक है, तो question क्या है, किसी निश्चित भासा में dear को 1, 2, 2, 1, 5 लिखा जाता है, high को 5, 6, 4, 5 लिखा जाता है, तो उसी भासा में heel को कैसे लिखा जाएगा, option भी हैं, आपके पास 2, 3, 2, 8, 3, 4, 4, 9, 4, 3, 3, 7, 5, 2, 2, 9, तो आपको देखना है कैसे बनेगा कैसे नहीं बनेगा और answer आपको comment करना है, session पसंद आया हो तो session को like करेंगे, साथ में वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करना नहीं भूले, channel पे पहली बार आए हैं तो channel को subscribe कर लेंगे, क्योंकि हमारे channel पे आपको सारी की सारी जो government exam की तैयारी है, वो बिल्कुल निसुल, यानि की free में कराई जा रही है, आप से कोई charge नहीं लिया जा रहा, बस केवल आप से केवल और केवल जो charge के रूप में हम like, share और subscribe मांगते हैं, ठीक है, telegram channel से जुट जाएंगे, telegram channel का link आपको description में मिल जाएगा, और अगर आपने हमारी पुरानी वीडियो देखनी हैं, या आप पहली वीडियो पे तैयारी करते हैं, तो आपको description में सभी का link दिया हुआ है, आप description में जाके, या playlist section में जाके, one by one अपने exam के according, playlist select करके पूरा तसली से पढ़ सकते हैं, लगबग हमारा math का 75 to 80, 75% हमारा syllabus जो है, complete हो चुका है, math का reasoning में भी हमने 50 to 60% syllabus जो है, वो cover कर लिया है, तो लगबग लगबग बराबर ही चल रहा है, देखे, math की class जादा होती है, reasoning की class आपकी दो दिन होती है, Friday और Saturday, और math की class जो होती है, वो Monday to Thursday होती है, तो यहाँ पर चार class है, और reasoning में आपके पास केवल दो ही class है, तो इसमें समय लगता है थोड़ा सा reasoning का, लेकिन reasoning का जो syllabus है, वो कम भी होता है, तो उसी को continue करते हुए, अगर ऐसी बात आएगी, तो हम reasoning के अपनी एक दो classes बढ़ा देंगे, math में कम कर देंगे क्योंकि math का जो syllabus है, वो almost complete होने की अगार पर है, इसके बाद जैसी हमारा syllabus complete हो जाता है, फिर हम तुरंत mock test चुरू करेंगे अपने channel पर, जो की होंगे आपके subject wise, subject wise हम आपको mock कराएंगे, math के अलग, gs के अलग, reasoning के अलग, और hindi के अलग, वहाँ आप अपना score बताएंगे बर्डन बिल्कुल नहीं लेना है पढ़ाई का, आप अपने enjoy के साथ पढ़ाई कीजिए, बस आपको क्या करना है, पूरे दिन में 6-8 गंटे अपनी पढ़ाई के नाम के निकाल ले हैं, तो 6-8 गंटे अगर हम 24 गंटे में से निकाल लेते हैं, तो कुई जादा संख्या न जो भी आंसर होगा वो मैं आपको कल बता दूँगा, हील का आपको बताना था, thank you मिलते हैं नेक्स सेस्न में, तब तक के लिए enjoy, thank you